हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं न्यू वर्ल्ड YouTube channel. दोस्तों, अगर आप कक्षा 10वीं पास हैं, 12वीं पास हैं, ग्रेजुएट पास हैं या फिर अगर आप आईटीआई डिप्लोमा डिग्री पास हैं, तो आज का ये वीडियो आप सभी कैंडिडेट्स के लिए बहुत ही ज्यादा खास होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि कैसे आपको इस साल 2022 में मिल सकती है एक सरकारी नौकरी, या फिर अगर आप प्राइवेट जॉब भी करना चाहते हैं तो कैसे आपको अप्लाई करना होगा, कैसे आपको ये जॉब मिलेगी। जी हां दोस्तों, बहुत ही जल्दी आपको ये जॉब मिल सकती है, केवल आपको अप्लाई करना है और अप्लाई करने का कोई भी आपसे चार्जेस नहीं लिया जा रहा है। 10वीं क्लास से लेकर के any graduate pass candidates apply कर सकते हैं। अगर आपके पास में कोई प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का प्रोसेस जो है सभी के लिए बिल्कुल सेम होने वाला है, तो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारी जानकारी देने वाला हूं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि दोस्तों नेशनल करियर सर्विसेज के अंदर यहां पर आकर के आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और यहां पर आपको जॉब भी मिल सकती है। लेकिन एक बहुत ही बड़ा सवाल यह होता है कि आप अपनी प्रोफाइल के अकॉर्डिंग आपको यहां पर जॉब कैसे मिलेगी, कैसे आप जॉब की तलाश कर सकते हैं। मान लीजिए केवल अगर आप 10वीं क्लास पास है तो आपको जॉब आपके अकॉर्डिंग कैसे मिलेगी, अगर आप 12वीं पास है, ग्रेजुएट पास है तो आप किस प्रकार यहां पर जॉब को सर्च कर सकते हैं, किस प्रकार आपको यहां पर आपकी स्टेट में या डिस्ट्रिक्ट में जहां पर आप रहते हैं वहीं पर ही आपको नजदीक में एक गवर्नमेंट जॉब या प्राइवेट जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों यहां पर काफी सारी ऑर्गेनाइजेशन पार्टिसिपेट कर रही है, काफी सारी हायरिंग चल रही है। अगर अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया है तो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा आज का वीडियो, हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट करके ये जरूर बताइएगा कि आपने कौन से नंबर पर वीडियो को लाइक किया है। और लाइक करने के साथ साथ अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें ताकि उन्हें भी जानकारी हो और वो भी अप्लाई कर सके। और फ्रेंड्स रोजाना इसी प्रकार सरकारी नौकरी और लेटेस्ट जॉब्स की अपडेट के लिए आज ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो के नीचे से लाल बटन को दबाएं, साथ ही साथ घंटी का बेल आइकन जरूर दबाइएगा और प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। सो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी कि नेशनल करियर सर्विसेज में आप किस प्रकार रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और किस प्रकार आपको यहां पर जॉब मिलेगी। वैसे तो आपको बता दें कि यहां पर बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि पार्टिसिपेट कर रही है, काफी सारी जॉब्स यहां पर है, स्टेट वाइज अलग अलग है और यहां पर सेक्टर वाइज अलग अलग है और अदर्स में भी है जिसमें वर्क फ्रॉम होम जॉब्स है, वुमेन्स के लिए भी है, मेल और फीमेल अलग अलग कैटेगरी वाइज यहां पर वैकेंसी है और भी काफी सारी यहां पर जॉब्स है जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं और इस साल 2022 के शुरुआत में ही आप जो है एक नई जॉब पा सकते हैं। जी हां दोस्तों, अगर आप बेरोजगार हैं, अगर अभी तक आपके पास में कोई भी जॉब नहीं है, चाहे वो प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, तो इस साल 2022 के शुरुआत में ही मैं आपको बताता हूं कि 100% आप जो है एक जॉब पा सकते हैं, वो भी बिल्कुल सिक्योर जॉब है। यहां पर आपसे कोई भी चार्जेस नहीं लिया जाता है, बिल्कुल फ्री ऑफ चार्ज आपको अप्लाई करना होता है। फ्रेंड्स यहां पर आपकी ज्यादातर जो जॉब लगती है बिना एग्जाम के डायरेक्ट भर्ती के माध्यम से आपकी जॉब लगती है, तो यहां पर केवल आपको अप्लाई ही करना होता है, आपको यहां पर एग्जाम देने की भी जरूरत नहीं पड़ती है। और यहां पर दोस्तों कोई भी चार्ज नहीं लिया जाता है और सैलरी आपको बहुत ही शानदार मिलती है। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स मेल और फीमेल अप्लाई कर सकते हैं इन वैकेंसी के लिए। तो दोस्तों किसी भी स्टेट या डिस्ट्रिक्ट में आप रहते हैं तो आप अप्लाई जरूर कीजिएगा, लेकिन बार बार आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, वरना आपके काफी सारे कमेंट्स, काफी सारे सवाल आ जाएंगे, उनका जवाब देना हमारे लिए काफी मुश्किल हो जाता है, पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि इस Official Website का लिंक आपको मिलेगा हमारी Official Website पर tips viral buzz dot X Y Z पर। यहां पर आप जाकर के लिंक के साथ साथ और भी डिटेल्स में जो जानकारी है, जैसा कि कौन कौन से क्वालिफाइड कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, कौन कौन सी यहां पर वैकेंसी आई हुई है, ये सारी जानकारी आप हमारी वेबसाइट से ले सकते हैं। तो अधिक जानकारी के लिए आज ही हमारी वेबसाइट पर जाएं। आप चाहें तो गूगल में भी सर्च कर सकते हैं। जैसे ही आप गूगल में टाइप करके सर्च करेंगे आपको सबसे ऊपर सबसे पहले ये वेबसाइट मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे आज की नई अपडेट के बारे में, जो कि है नेशनल करियर सर्विस की तरफ से। जी हां दोस्तों, ये जो है ministry of labour and employment की तरफ से एक सरकारी पोर्टल है जिसपे आकर के काफी सारे कैंडिडेट्स ने अभी तक रजिस्ट्रेशन कर रखा है, लेकिन वो यहां पर अप्लाई नहीं कर पाते हैं। उनको क्योंकि पूरी नॉलेज नहीं हो पाती है, जिसके कारण से वो अप्लाई नहीं कर पाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन देने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप आपको सारी जानकारी देंगे। सबसे पहले आपको आना होगा एनसीएस के करियर पोर्टल पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पर आप आकर के यहां पर आप जानकारी ले सकते हैं, अप्लाई भी कर सकते हैं। तो प्रोसेस क्या रहेगा, सबसे पहले आपको बता दें कि अगर आप चाहें तो कैटेगरी वाइज यहां पर सर्च कर सकते हैं, या फिर आप जो है यहां पर आप देख सकते हैं स्टेट एंड यूनियन टेरिटरीज के अकॉर्डिंग भी सर्च कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो सेक्टर वाइज भी आप सर्च कर सकते हैं। यहां पर सेक्टर वाइज आपको जॉब मिल जाएगी, जैसा कि हेल्थ में, फाइनेंस एंड इंश्योरेंस में आप जाना चाहते हैं, होटल में जाना चाहते हैं, सिविल एंड कंस्ट्रक्शन में जाना चाहते हैं, एजुकेशन में जाना चाहते हैं, या किसी भी फील्ड में आप जाना चाहते हैं तो सेक्टर वाइज आप जो है फाइंड आउट कर सकते हैं। वहीं यहां पर एक अदर का भी ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप देख सकते हैं वर्क फ्रॉम होम जॉब्स भी यहां पर है। 9000 से अधिक पोस्ट है, लगभग 10,000 वैकेंसी है यहां पर। इंटर्नशिप भी आई हुई है, 10,000 से अधिक है यहाँ पर। गवर्नमेंट जॉब से 2170, और यहाँ पर वुमेन्स के लिए भी है, स्पेशली यहाँ पर फीमेल्स के लिए भी जॉब्स है। यहाँ पर डिसेबिलिटी कैंडिडेट्स के लिए भी वैकेंसीज है और अदर जॉब्स यहाँ पर है। आप देख सकते हैं लाखों में यहाँ पर वैकेंसीज है, लेकिन यहाँ पर काफी कैंडिडेट्स को जो नॉलेज नहीं है, जिसके कारण से वो अप्लाई नहीं कर पाते हैं और उन्हें यहाँ पर जॉब भी नहीं मिल पाती है। ठीक है, तो दोस्तों बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, बेस्ट प्लेटफॉर्म है, आज ही रजिस्ट्रेशन कर दीजिएगा और रजिस्ट्रेशन भी अगर आपने कर रखा है तो आज ही अप्लाई करिएगा। ठीक है, तो यहां पर आप देख सकते हैं स्टेट, सारे स्टेट्स यहां पर हैं, जहां पर भी आप रहते हैं वो सारे स्टेट्स यहां पर मिल जाएंगे, उन सभी में आपको वैकेंसी भी मिल जाएगी। ठीक है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर केरला में भी है, हरियाणा में है, गुजरात में है, गोवा में है, पंजाब में है, चंडीगढ़ में है, छत्तीसगढ़ में है, दिल्ली में है, बिहार में, काफी सारी जॉब्स है, जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं। तो आप जिस स्टेट में रहते हैं, मान लीजिए दिल्ली में रहते हैं तो दिल्ली पर आप क्लिक कर दीजिए। ठीक है, यहां पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ नया पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें आप फाइंड आउट कर सकते हैं कि आपको कहां पर अप्लाई करना है, किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है। कुछ समय आपको टाइम लगेगा, कुछ समय आपको वेट करना है, कुछ देर में आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, हमने जैसे ही दिल्ली पर क्लिक करा उसके बाद में एक नया पेज ओपन हो चुका है और यहां पर दिल्ली में जो भी जॉब्स है, जिस कंपनी में जॉब्स है, जिस ऑर्गेनाइजेशन में जॉब्स है, जिस पोस्ट के लिए जॉब्स है, वो यहां पर आपके सामने आ, आ जाएगी। ठीक है, तो यहां पर आप देखते हैं काफी सारी कंपनियां हैं जो यहां पर पार्टिसिपेट कर रही है, हायरिंग कर रही है और यहां पर आपकी प्रोफाइल के अकॉर्डिंग जो है आप यहां पर जॉब्स को सर्च कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। आपके पैकेज के अकॉर्डिंग, आपकी लोकेशन के अकॉर्डिंग आप जो है सर्च कर सकते हैं। ठीक है, तो काफी सारी जॉब्स यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी। आप चाहे तो डाटा एंट्री की जॉब्स कर सकते हैं, सेल्स में जा सकते हैं, मार्केटिंग में जा सकते हैं, अकाउंट्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्लर्क की वैकेंसी के लिए कर सकते हैं apply, work from home jobs के लिए कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं घर बैठे आपको केवल मोबाइल से ही काम करना है या कंप्यूटर से या लैपटॉप से काम करना है, वो भी आप सर्च करके अप्लाई कर सकते हैं। यहां पर काफी सारी जॉब्स हैं। यहां पर आप देख सकते हैं अदर्स में आप जाएंगे तो वर्क फ्रॉम होम जॉब्स है जो कि लगभग दस हजार वैकेंसीज है। इसके अलावा यहां पर सेक्टर वाइज भी आप अप्लाई कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। वो आपका क्राइटेरिया है, आपका लुकआउट है कि आपको किस प्रकार यहां पर जॉब फाइंड आउट करनी है, सर्च करनी है। तो काफी सारी जॉब्स यहां पर है, गवर्नमेंट जॉब्स भी है। आप जैसा कि देख सकते हैं गवर्नमेंट जॉब्स के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यहां पर रेलवे, एसएससी और भी अदर सरकारी डिपार्टमेंट है जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जो कि यहां पर डायरेक्ट वैकेंसी निकालते हैं। ठीक है, तो यहां पर आप डायरेक्टली आकर के अप्लाई कर सकते हैं। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपने जॉब तो फाइंड आउट कर ली है आपके अकॉर्डिंग, लेकिन आपको अप्लाई कैसे करना है। मान लीजिए किसी भी एक पर्टिकुलर पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहां पर आपको, आपको काफी सारी जॉब्स मिल जाएगी, अप्लाई का बटन भी मिल जाएगा, यहां पर आपको क्लिक कर देना है। जैसा कि मैं आपको बताता हूं किसी एक पोस्ट के लिए तो आपको अप्लाई कैसे करना है। यहां पर आप मान लीजिए एप्लीकेशन सपोर्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहां पर क्लिक कर दीजिए। आप चाहे तो यहां पर भी क्लिक कर सकते हैं, चाहे तो आप यहां पर डायरेक्टली आप देख सकते हैं यहां पर कि न्यू न्यू यूजर का आपको बटन मिलेगा साइन अप का, यहां पर भी आप क्लिक कर सकते हैं तो आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा। ठीक है, ये पेज आ चुका है, यहां पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। ठीक है, तो यहां पर भी आपके सामने एक पेज आ चुका है, जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं पूरी जानकारी है और अप्लाई करने का बटन भी है। तो सिंपली आपको करना क्या होगा, यहां पर जॉब सीकर, जॉब सीकर पर आपको सिलेक्ट करना है। जॉब सीकर पर सेलेक्ट करने के बाद में आपको करना क्या है, फर्स्ट नेम डालना है, मिडल नेम डालना है, लास्ट नेम डालना है। उसके बाद जेंडर आपका क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है, मेल है, फीमेल है या ट्रांसजेंडर है, जो भी है वो आपको यहां पर सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद में आपकी यूनिक आइडेंटिफिकेशन जो भी है, आपकी आईडी है, जैसे कि पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, ई श्रम नंबर है या जो भी है वो आप यहां पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद में उसको आपको यहाँ पर नंबर देना है और चेक करना है। उसके बाद आपका जो स्टेट है, जो भी आपका स्टेट है, मान लीजिए आप राजस्थान से हैं तो राजस्थान सेलेक्ट कर लीजिएगा। मान लीजिए आप डिस्ट्रिक्ट में आप देख सकते हैं यहाँ पर अजमेर, अलवर जो भी है, मान लीजिए आप जयपुर से हैं तो जयपुर सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ जो भी है आप वो यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं आपकी डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद में आपको करना क्या है, आपकी गार्जियन या पिताजी का नाम आपको डालना है। उसके बाद आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है वो आपको सेलेक्ट करनी है। ठीक है, तो नौवीं क्लास से ऊपर ही आपकी क्वालिफिकेशन यहाँ पर एक्सेप्ट की जाएगी, उससे पहले नहीं की जाएगी। ठीक है, तो नौवीं, ninth class, tenth class, twelfth class जो भी है आपके पास में, जो भी आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है। मान लीजिए अगर आप केवल दसवीं ही पास है तो आप यहां पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। ठीक है, कोई इश्यू नहीं है। दसवीं के अलावा अगर आपके पास में जो भी है, पोस्ट ग्रेजुएट है, ग्रेजुएट है, आईटीआई है, कुछ भी है तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका ईमेल आईडी आपको टाइप करना होगा, मोबाइल नंबर देना होगा, पासवर्ड आपको खुद को क्रिएट करना है, दो बार रिपीट करना है आपको। यूजर नेम आप यहाँ पर चाहें तो कोई सा भी सेलेक्ट कर सकते हैं, ईमेल आईडी, एनसीएस आईडी या यूनिक यूआईडी नंबर, ठीक है, कुछ भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में की स्किल क्या है आपका वो आप यहाँ पर टाइप कर दीजिएगा, ताकि इनको यहाँ पर एक अंदाजा हो जाए कि किस स्किल के कैंडिडेट्स को हमें कौन सी जॉब प्रोवाइड करानी है, ठीक है, कौन सी अपडेट देनी है। और सिक्योरिटी कोड में आपको कैप्चा कोड टाइप करना है, एग्री पेयर आपको चेकबॉक्स पर राइट करना है, सबमिट कर देना। बस सिंपली आपको इसी प्रकार अप्लाई करना है। उसके बाद आप यहां पर आते जाइए, लॉगिन कर दीजिए, आपके डैशबोर्ड में आकर के आपको करना क्या है, अप्लाई कर देना है। एक एक वैकेंसी की जानकारी लेते जाइए और अप्लाई करते जाइए, ठीक है। काफी सारी जॉब्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि मल्टीपल पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों बेस्ट प्लेटफॉर्म है, आज ही अप्लाई कीजिएगा। कंप्लीट जानकारी आपको दे दी है आज के इस वीडियो में। फिर भी कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.